हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल SMARTSTUDY में स्वागत है। आज हम शिक्षा निदेशालय के द्वारा दी जाने वाली आकलन कार्यपत्रक नंबर 8 करेंगे, जो कि class6 की है और विषय है सामाजिक विज्ञान। ये वर्कशीट 29 नवंबर 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की assessment worksheet. 1 to 4 question है जो 1 मार्क्स के हैं। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1, डैश में लोग अपने प्रतिनिधि का चुनाव करते हैं। तो हमने देखा था कि लोकतांत्रिक जो सरकार है उसमें लोग जो हैं वो क्या करते हैं, अपने प्रतिनिधि का चुनाव करते हैं। तो ए आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। सेकंड, डैश नगर निगम का प्रमुख होता है, तो नगर निगम का प्रमुख मेयर होता है। डी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखो थर्ड क्वेश्चन, नगर प्रशासन चलाने वाली संस्था को, जो नगर प्रशासन चलाती है उस संस्था को हम नगर निगम कहते हैं। डी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 4, ग्रामीण प्रशासन में डैश स्तर होते हैं। इसका आंसर हो जाएगा 3। इसका आंसर हो जाएगा 3 स्तर होते हैं। देखो फर्स्ट में क्या होगा, लोकतांत्रिक सरकार, सेकंड में मेयर हो जाएगा, थर्ड में नगर निगम हो जाएगा और फोर्थ में क्या हो जाएगा, 3 स्तर होते हैं। अब हम देखते हैं यहाँ पे 5 से लेके 10 तक क्वेश्चंस दिए गए हैं। जो 5 6 7 क्वेश्चन है वो 2 अंक के हैं और 8 9 3 अंक के हैं और 10वां क्वेश्चन 4 अंक का है। तो आइए करते हैं इन्हें सोल्व। तो आइए करते हैं आंसर। प्रश्न नंबर 5 देखिए, ग्रामीण एवं शहरी प्रशासन में स्थानीय सरकार के नाम लिखिए। तो ग्रामीण प्रशासन में स्थानीय सरकार को पंचायत राज, यहाँ पे राज आ जाएगा, पंचायत राज और स्थानीय सरकार को नगर पालिका कहा जाता है। प्रश्न नंबर 6 देखिए, ग्रामीण प्रशासन में कितने स्तर कौन कौन से हैं? तो ग्रामीण प्रशासन के 3 स्तर होते हैं, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद। नाम दोबारा देखेंगे, ग्रामीण प्रशासन में के 3 स्तर कौन कौन से हैं, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद। प्रश्न नंबर 7 देखिए, ग्राम सभा के सदस्य कौन बन सकते हैं? तो कोई भी व्यक्ति जिसकी आयु 18 वर्ष से अधिक हो, जिसे वोट देने का अधिकार हो, वह ग्राम सभा का सदस्य बन सकता है। तो देखो क्या कहा जा रहा है कि कोई भी व्यक्ति 18 से उसकी उम्र ज़्यादा होनी चाहिए, वोट देने का उसे अधिकार होना चाहिए, वह ग्राम सभा का सदस्य बन सकता है। प्रश्न नंबर 8, ग्राम पंचायत सचिव की क्या भूमिका होती है? तो ग्राम पंचायत का जो सचिव होता है उसकी क्या भूमिका होती है? ग्राम सभा की बैठक में भाग लेने वाले सदस्यों का विवरण रखना भी कौन कौन सदस्य है और उनके द्वारा किए गए कार्यों का रिकॉर्ड रखना। दोबारा फिर देखेंगे कि ग्राम सभा की बैठक में भाग लेने वाले सदस्यों का विवरण रखना तथा उनके द्वारा किए गए कार्यों का रिकॉर्ड रखना। अब देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट देखो प्रश्न नंबर 9, लोकतांत्रिक सरकार की कोई दो विशेषता, कोई भी दो विशेषता बतानी है। तो देखो क्या कहा गया, लोकतंत्र में जनता अपना प्रतिनिधि खुद चुनती है। पहले तो क्या है, लोकतंत्र जो होता है उसमें क्या होता है, जनता का, जनता द्वारा जनता के लिए शासन, ये याद कर लीजिए। अब इसमें क्या होता है, जनता अपना प्रतिनिधि खुद चुनती है और ये प्रतिनिधि ही क्या बनाते हैं, सरकार बनाते हैं। इन प्रतिनिधि द्वारा किए गए कार्यों पर जनता सवाल भी कर सकती है और इन सवालों का जवाब इन प्रतिनिधि को देना होता है। यह है 3 नंबर का प्रश्न आपका, ठीक है। अब देखते हैं प्रश्न नंबर 10, नगर निगम का चुनाव कैसे होता है। तो आइए देखते हैं इसका आंसर।
तो देखिए क्या है, शहर को उसकी आबादी के अनुसार वार्डों में विभाजित किया गया है और प्रत्येक वार्ड से प्रतिनिधि का चुनाव किया जाता है। बैठक की अध्यक्षता और संचालन करने के लिए सदस्य आपस में एक अध्यक्ष का चुनाव भी करते हैं। किस तरह से किया जाता है कि शहर को आबादी के अनुसार उन वार्डों में विभाजित किया जाता है, प्रत्येक वार्ड से क्या किया जाता है, प्रतिनिधि का चुनाव किया जाता है। बैठक की अध्यक्षता करने के लिए और संचालन करने के लिए सदस्य आपस में एक अपना अध्यक्ष भी चुनते हैं। तो ये थी हमारी आज की असेसमेंट वर्कशीट। वर्कशीट को कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you guys.